नमस्कार, स्वागत है आपका स्टार्ट Investment में। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को तीन धमाकेदार इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। सबसे पहले इन Infosys जो कि IT industry का एक दिग्गज शेयर है, क्या यहाँ पे कल Lower circuit लग सकता है, इसके बारे में आप लोगों को कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दूंगा। साथ ही साथ दूसरा जो शेयर है Tata Power, 538 करोड़ रुपए की मेगा डील यहाँ पे हुई है और सोलर इंडस्ट्री में, पावर इंडस्ट्री में Tata Power जो है ज़बरदस्त काम कर रहा है। थर्ड स्टॉक के बारे में बताऊंगा, Exide industries मेगा प्लान है कंपनी के और टारगेट कंपनी के आसमान के पार हैं। तो एक एक करके तीन शेयर्स के बारे में इंफॉर्मेशन आप लोगों को देने वाला हूं और साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में चार लिंक दिए गए हैं, UPSTOX, Zerodha, Angel One and aliceblue। चारों के लिंक पे क्लिक करें, अकाउंट ओपन करें और एंजॉय करें चारों की सर्विसेज। तो सबसे पहले बात करना चाहूँगा Infosys लिमिटेड के अंदर। अगर देखेंगे आप लोग, ये शेयर जो है ऊपर भागा था काफ़ी अच्छा, 52 वीक हाई इसने लगाया, लेकिन उसके बाद धीरे धीरे इस शेयर के अंदर पिछले 3 से 4 ट्रेडिंग डे में गिरावट देखने के लिए मिली। ऐसा क्यों हुआ, ऐसा क्यों हुआ वो रीज़न भी आप लोगों को बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आप लोगों को बताना चाहूँगा कि Infosys लिमिटेड इतनी दिग्गज कंपनी है, 7 लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा का मार्केट कैपिटलाइजेशन इस कंपनी का। डिविडेंड यील्ड भी आप लोग देखेंगे तो 1.60 परसेंटेज की है और प्राइस टू अर्निंग रेशियो मात्र 35 का है, विद इन दी रेंज है। रिटर्न्स देखिए इस कंपनी के 14,464% के रिटर्न्स जो है कंपनी ने ओवर द लॉन्ग रन अपने शेयर होल्डर के लिए जनरेट करके दिए हैं। गिरावट क्यों आई थी? क्योंकि 2 या 3 दिन पहले TCS के रिजल्ट्स आए और जो मार्केट ने एक्सपेक्ट किए थे उससे ख़राब वो रिजल्ट्स थे और इसी वजह से Infosys के अंदर भी गिरावट देखने के लिए मिल रही है। लेकिन यहाँ पे कल क्या हो सकता है उसके बारे में बताना चाहूँगा। उससे पहले ये देख लीजिए कि Infosys इतनी दिग्गज कंपनी है, aerospace and defence, agriculture, automotive, communication, consumer packaged good, education, engineering procurement, financial services और जितनी भी इंडस्ट्रियाँ होती हैं, health care, high technology, industrial manufacturing, सभी कंपनियों को और सभी इंडस्ट्रीज़ को जो है, जैसे कि यहाँ पे इंश्योरेंस ले लीजिए, लाइफ साइंस ले लीजिए, media, mining, oil and gas, private equity, professional services, सभी को अपनी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड सर्विसेज, सॉफ्टवेयर से रिलेटेड सर्विसेज ये कंपनी प्रोवाइड कर रही है। साथ ही साथ अगर आप लोग देखेंगे तो यहाँ पे ये कंपनी जो है एआई के फील्ड में काम कर रही है और साथ ही साथ ब्लॉकचेन के फील्ड में भी काम कर रही है, इंटरनेट ऑफ थिंग्स के फील्ड में भी काम कर रही है। ज़बरदस्त कंपनी, मैं तो कहूँगा कि कल इसके रिजल्ट्स आने वाले हैं और Infosys के क्वार्टर टू के प्रीव्यू जो कि बड़े-बड़े दिग्गज फर्म्स ने बताए हैं वो भी आप लोगों को बताने वाला हूँ। TCS के बाद इंडिया में in terms of market capitalisation IT industry में नंबर 2 पे है Infosys। TCS के क्वार्टर टू के रिजल्ट्स मार्केट के एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग आए नहीं और इसीलिए क्योंकि TCS इस इंडिया की, हमारे देश की सबसे बड़ी कंपनी है मार्केट कैपिटलाइजेशन में, किसमें, IT industry में, और उसके ही रिजल्ट्स अगर एक्सपेक्टेशन के अनुसार नहीं आए तो गिरावट वहाँ पे देखने के लिए मिली। लेकिन मैं कहूँगा कि मैं खुद पॉजिटिव हूँ Infosys के अंदर कि Infosys के अंदर अच्छा खासा उछाल आ सकता है कल के दिन, अगर इसके जो रिजल्ट्स हैं वो TCS से डिफरेंट और मार्केट की एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग अगर आते हैं तो। साथ ही साथ मैं बताना चाहूँगा कि डिफरेंट डिफरेंट दिग्गज दिग्गज जो ब्रोकरेज हाउस हैं उन्होंने किस तरह के एक्सपेक्टेशन दिखाई हैं Infosys की क्वार्टर टू की अर्निंग से। अगर यहाँ पे ये इन जो एक्सपेक्टेशन है इन पे खरा उतरता है Infosys के क्वार्टर टू के रिजल्ट्स, तो Lower circuit तो कभी भी शेयर में मुझे लगता है कि नहीं लगेगा। अच्छा खासा उछाल Infosys के शेयर में आने वाला है कल के दिन, अगर रिजल्ट्स अच्छे रहे तो। अगर रिजल्ट्स ख़राब रहे तो यहाँ पे होगा क्या कि शेयर के अंदर गिरावट आप लोगों को देखने के लिए मिलेगी। और मैं तो हमेशा सोचता हूँ कि इस तरह की गिरावट शेयर में होती रहे, क्योंकि ये वो टाइम होते हैं जो आप लोगों को पिक करना होता है और बाय ऑन डिप्स का मेथड अपनाना होता है अच्छे अच्छे मल्टीबैगर शेयर्स में लॉन्ग टर्म के लिए। कभी भी जब अच्छे शेयर्स गिरते हैं ना तो मैं उनको अपॉर्चुनिटी मानता हूँ और वो भी आप लोगों को माननी चाहिए। HSBC कह रही है कि यहाँ पे ईयर ऑन ईयर ग्रोथ जो है ट्वेंटी परसेंटेज की हो सकती है रेवेन्यू के अंदर, और साथ ही साथ प्रॉफिट में कह रही है कि लगभग दस प्रतिशत के करीब देखने के लिए मिल सकती है। शेयर खान का कहना है कि नाइनटीन परसेंटेज के करीब ईयर ऑन ईयर ग्रोथ होगी रेवेन्यू में, और ईयर ऑन ईयर ग्रोथ हो जाएगी प्रॉफिट में साढ़े सात प्रतिशत के करीब। एडलविस का कहना है इक्कीस प्रतिशत रेवेन्यू ग्रोथ होगा। वहीं अगर प्रॉफिट की बात करें तो एडलविस कह रहा है कि लगभग आठ परसेंटेज के करीब देखने के लिए मिलेगा। रिलायंस सिक्योरिटीज़ कह रहा है ईयर ऑन ईयर ग्रोथ जो है रेवेन्यू का नाइनटीन परसेंटेज हो सकता है, और जेएम फाइनेंशियल का भी कहना है कि अठारह परसेंटेज के करीब यहाँ पे हो सकता है। तो आप लोग देखें तो ऑलमोस्ट यहाँ पे लगभग बीस प्रतिशत के करीब जो है रेवेन्यू में उछाल देखा जा सकता है, एक्सपेक्टेशन ऐसी लगाई जा रही हैं। और साथ ही साथ यहाँ पे जो प्रॉफिट ग्रोथ है लगभग छः से सात प्रतिशत के करीब देखने के लिए मिल सकती है एक्सपेक्टेशन के अनुसार। इससे अच्छे अगर रिजल्ट्स आए तो शेयर के अंदर अच्छी खासी तेजी आएगी और ख़राब आए तो डिप आएगा और डिप में आप लोगों को फ़ायदा उठाना चाहिए। तो ये तो रही पहली कंपनी। दूसरी कंपनी जो कि मैं आप लोगों को Tata Power के बारे में बताने वाला हूँ, चाहे सोलर रूफटॉप हो, इलेक्ट्रिकल व्हीकल की चार्जिंग से रिलेटेड हो, Tata Power जो है ज़बरदस्त काम कर रही है, सोलर माइक्रोग्रिड हो, ये कंपनी जो है कितने सारे प्रोजेक्ट्स को काम कर रही है। Solar generation projects, wind generation projects, solar EPC, solar rooftop projects. इस कंपनी के वेबसाइट के अंदर आप लोग जाएंगे तो तरह तरह के आप लोगों को यहाँ पे पावर से रिलेटेड प्रोजेक्ट देखने के लिए मिलेंगे। और ख़ासकर जब ये कंपनी अब सोलर एनर्जी के फील्ड में, विंड विंड एनर्जी के फील्ड में, जो कि सनराइज सेक्टर हैं और रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड हैं, वहाँ पे काम कर रही है, तो शेयर के अंदर अच्छा खासा उछाल आता चला जा रहा है। और over the long run Tata power ने अपने शेयर होल्डर को एक हज़ार आठ सौ इक्कीस प्रतिशत के रिटर्न्स दे दिए हैं। बासठ हज़ार करोड़ रुपए से ज़्यादा का मार्केट कैपिटलाइजेशन है Tata power company limited का। अगर Tata Power की मैं सेल्स की बात करूं तो हर साल ये सेल्स इंक्रीज़ हुई है। मार्च 2021 में बत्तीस हज़ार चार सौ अड़सठ करोड़ रुपए की सेल्स हुई। ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी हर साल इंक्रीज़ होता रहा है और 2021 में पाँच हज़ार आठ सौ इक्यासी करोड़ रुपए का ऑपरेटिंग प्रॉफिट बन के कंपनी का आया है। अब इनको एक बहुत बड़ा ऑर्डर मिला है 538 करोड़ रुपए का, जो कि इनको मिला है ई ई एस एल से। जी हाँ दोस्तों, और वो किसके लिए मिला है? सोलर पावर को मिला है। सोलर से रिलेटेड वर्क जो है इनको मिलना है, मिला है और लेटर ऑफ अवार्ड इनको दे दिया गया है ई ई एस एल ने। जी हाँ दोस्तों, तो Tata power solar systems limited जो कि एक सब्सिडियरी है Tata Power की और फुल्ली ओन्ड सब्सिडियरी है ये Tata Power की, इसको ये लेटर ऑफ अवार्ड मिल गया है। 100 मेगावाट का ग्राउंड माउंटेड सोलर प्रोजेक्ट जो है इनको कंप्लीट करना है Tata Power की जो ये सब्सिडियरी कंपनी है। ई ई एस एल की फुल फॉर्म अगर मैं बताना चाहूँगा आप लोगों को, state run energy efficiency services limited इसकी फुल फॉर्म है। तो 538 करोड़ रुपए का जो ये प्रोजेक्ट है 100 मेगावाट का सोलर से रिलेटेड प्रोजेक्ट है, तो शेयर के अंदर अच्छा खासा उछाल आप लोगों को देखने के लिए मिल सकता है। और मेगा न्यूज़ है, मैं तो कहूँगा इस शेयर को आप लोग हर साल हर महीने कुछ ना कुछ Investment करते रहिए। लॉन्ग टर्म में ये शेयर आप लोगों को ज़बरदस्त रिटर्न दे सकते हैं। साथ ही साथ अगर मैं बात करूं एक कंपनी की, Exide industries limited. जी हाँ दोस्तों, Exide industries लिमिटेड के बारे में आप लोगों को बताना चाहूँगा। इस कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन पंद्रह हज़ार आठ सौ निन्यानवे करोड़ रुपए का है। डिविडेंड यील्ड देखेंगे तो एक प्रतिशत के करीब। आर ओ सी ई के बारे में बात करें तो सत्रह प्रतिशत का, रिटर्न ऑन इक्विटी ग्यारह प्रतिशत का और कंपनी का फ्री कैश फ्लो एक हज़ार सात सौ चौंसठ करोड़ रुपए का है। डेट कंपनी के अंदर मात्र पाँच सौ नौ करोड़ रुपए का, प्रॉफिट ग्रोथ 41 परसेंटेज की है और कंपनी के आंकड़े अट्रैक्टिव हैं। कंपनी भी लिथियम आयन से रिलेटेड मेगा प्लान बना रही है। आप लोगों को पता है इंडिया में दो कंपनियां हैं, Amara Raja battery and Exide industries, जो कि बैटरी के फील्ड में लीडर हैं। जी हाँ दोस्तों, in terms of market capitalisation दोनों आसपास में रहती हैं हमेशा और ज़बरदस्त काम ये दोनों के दोनों कंपनियां कर रही हैं। अगर Exide industries के सेल्स के बारे में बात की जाए तो हर साल इस कंपनी की सेल्स इंक्रीज़ हुई हैं और ये एक मल्टीबैगर शेयर की पहचान होती है। वहीं यहाँ पे देखेंगे कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट तो अगेन ये भी इंक्रीज़ हुआ है और 2021 में एक हज़ार पाँच सौ इक्यानवे करोड़ रुपए के ऑपरेटिंग प्रॉफिट कंपनी का बना है। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो शेयर होल्डिंग पैटर्न भी कंपनी का अट्रैक्टिव है। प्रमोटर के पास 46 परसेंटेज की शेयर होल्डिंग है। FII यहाँ पे शेयर्स खरीदते चले जा रहे हैं लगभग 12 प्रतिशत। डी I I के पास भी अच्छे खासे शेयर्स हैं 23 परसेंटेज एंड पब्लिक के पास 18 परसेंटेज की शेयर होल्डिंग है।
Exide set for lithium ion charge. अब सोच लीजिए, लिथियम आयन बैटरीज बनाने के लिए ये कंपनी कभी भी जो है डिसीजन ले सकती है। बैटरी मेकर जो है रेडी है इलेक्ट्रिक व्हीकल वेव के प्लान्स में एक गीगा फैक्ट्री ये बना सकते हैं लिथियम आयन बैटरीज़ के लिए। जी हाँ दोस्तों, ये लगभग बहुत पुरानी कंपनी है Exide industries लिमिटेड। मैं कहता हूँ ये लाख रुपए से भी महंगा शेयर है। जी हाँ दोस्तों, ये लाख रुपए से भी महंगा शेयर है, एक लाख रुपए से भी महंगा, जो कि आपको बहुत ही सस्ता मिल रहा है। इस कंपनी ने अपने शेयर होल्डर को Bonus और split दे दे के करोड़पति बना दिया है। लीड एसिड बैटरीज ये कंपनी मैन्युफैक्चर करती है और इसका कहना है कि ये बैटरीज तो चलती ही रहेंगी और साथ ही साथ जब भी इसको लगेगा कि लिथियम आयन बैटरीज इसको बनानी है तो ये कभी भी अपॉर्चुनिटीज़ को टैप कर सकता है। Exide would consider opportunities in lithium ion, pointing out that the EV scenario in India was not at a stage where lead acid battery makers need to feel threatened. मतलब इनका कहना है कि आज की डेट में कुछ इस तरह की सिचुएशन नहीं बनी है कि लीड एसिड बैटरी मैन्युफैक्चर करने वाली कंपनियों को घबराने की ज़रूरत है। और इनका ये भी कहना है साथ ही साथ कि कभी भी ये लिथियम आयन बैटरीज बनाने से रिलेटेड गीगा फैक्ट्री को मैन्युफैक्चर कर सकते हैं इंडिया में और प्लांट सेटअप कर सकते हैं। साथ ही साथ इनका कहना है कि प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव है और ये टेस्ला स्टाइल गीगा फैक्ट्री बनाने की बात कर रहे हैं, बहुत बड़ी बात है। टेस्ला स्टाइल गीगा फैक्ट्री बनाई जाएगी जिसके तहत पीएलआई के तहत ये वहाँ पे बेनिफिट भी ले सकते हैं लिथियम आयन बैटरीज बनाने के लिए। तो आज के इस वीडियो में यही तीन शेयर्स आप लोगों को बताने थे। कमेंट करके आप लोग ज़रूर बताइएगा कि शेयर्स कैसे लगे, एनालिसिस कैसे लगी। आज के इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।